नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सबको पुनः एक बार फिर से स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, आज का टॉपिक है कि Hybridization यानी कि प्रसंकरण क्या होता है। जी हाँ दोस्तों, मैंने पिछले वीडियो में आपको वैलेंस बॉन्ड थ्योरी, उसके बाद Overlapping यानी कि अतिव्यापन पढ़ा चुका है। उसका मैंने फुल डिटेल्स में आपको बता दिया है कि Hybridization सॉरी Overlapping क्या होती है, अतिव्यापन क्या होती है। आज के इस वीडियो में बताऊंगा कि Hybridization यानी कि प्रसंकरण क्या होता है। दोस्तों, मैंने आपको संयोजकता बंधन सिद्धांत मतलब वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में आपको ये बताया था कि सहसंयोजक बंधन जब बनता है तो उसके लिए जो हमारा परमाणु होता है उसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यानी कि अयुग्मित इलेक्ट्रॉन का रहना अति आवश्यक है। जब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन रहेगा तो कोई भी परमाणु किसी दूसरे परमाणु के साथ सहसंयोजक बंधन बनाएगा। ठीक, उसके बाद मैंने दूसरा उसमें टॉपिक क्या बताया था कि किसी परमाणु में जितने अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे, मतलब एक दो तीन, मतलब नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, उतने ही सहसंयोजक बंधन बनाएगा। जैसे मान लीजिए अगर किसी परमाणु के बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है तो वो एक बॉन्ड बनाएगा, एक बॉन्ड। ठीक है, अगर दो है तो दो बॉन्ड बनाएगा, अगर तीन है तो तीन बॉन्ड बनाएगा। ठीक है, मतलब किसी परमाणु के बाहरी कक्षा में जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे उतने ही वो बॉन्ड बनाएगा। ठीक है, अब बात आती है कि हम लेते हैं अब तीन परमाणु, जैसे कि मान लीजिए पढ़ने के लिए हम तीन ले रहे हैं, आपको अच्छे से समझा दें Hybridization, जिसमें बेरिलियम है, बोरॉन है और कार्बन है। ठीक है दोस्तों, आपको सबको पता है आप लोगों को कि बेरिलियम की जो परमाणु संख्या होती है वो चार होती है, बोरॉन की पाँच होती है और कार्बन की छः होती है। जब हम लोगों ने इसका कॉन्फ़िगरेशन किया था तब आपको याद होगा इसका होगा वन एस टू और टू एस टू। ठीक है, इसमें होगा one S two, two S two, two P one, इसका one S two, two S two, two P two. ठीक है, अब देखते हैं इसके बाहरी कक्षा में टू एस में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब देखिए बेरिलियम का, बेरिलियम का, बेरिलियम का ये वन एस हो गया, वन एस, ये इसका टू एस हो गया, two S, sorry two S, और इसका टू पी हो गया, ये टू पी। ठीक है, इसमें टू एस तक ही रहेगा लेकिन मैं टू पी तक बना दिया हूँ नीचे भी। ठीक है, इसी प्रकार बोरॉन में और कार्बन में, इन तीनों में देखते हैं। ठीक है, इसका वन एस है, इसका टू एस है, सॉरी वन एस है और इसका टू एस है, इसका भी टू एस है, इसका टू पी है और इसका भी टू पी है। ठीक, ये नहीं रहेगा इसमें। ठीक है, ये टू एस तक इसका इलेक्ट्रॉन सीमित है, ठीक है। तो जब हम इलेक्ट्रॉन को फिलिंग करना स्टार्ट करते हैं तो इसमें पाते हैं कि इसमें वन एस में देख रहे हैं दो इलेक्ट्रॉन है, तो दो इलेक्ट्रॉन, टू एस में दो इलेक्ट्रॉन, इसके बेरिलियम के बेरिलियम के बाहरी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है, इसमें एस में दो और एस में दो और पी में वन, तो एस में दो, टू एस में दो और पी में वन, इसके वन एस में दो, टू एस में दो और टू पी में दो, तो वन एस में दो, टू एस में दो और टू पी में दो। दोस्तों इलेक्ट्रॉन भरने का तरीका मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। अगर आपको सीखना है तो मैं मेरे जो आवर्त सारणी वाली वीडियो है जिसमें मैं लिखा हूँ आवर्त सारणी, उसमें मैं आपको बताता है, या फिर जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने का एक बताया था आपको, उसमें आपको मिल जाएगा। अदरवाइज मैं आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया हूँ, आप वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। तो बात आते हैं कि मैंने आपको वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में क्या बताया था। उसमें बताया था कि जितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, ठीक है, उतनी ही बॉन्ड बनाएगी। जैसे कि इसमें देख रहे हो बारहवीं कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन है अनपेयर्ड, तो एक ही बॉन्ड बनाएगी, ठीक है। कार्बन में दो इलेक्ट्रॉन है तो दो ही बॉन्ड बनाएगी, ठीक है। ये तो बनाएगी वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के अनुसार, ठीक है। लेकिन जब हम लोग Hybridization पढ़ते हैं तो पाते हैं कि जो बेरिलियम है, बेरिलियम के पास कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो इसमें कोई बॉन्ड नहीं बनेगा। लेकिन ये बनाता है जो बेरिलियम है हमारा, बनाता है डाईवैलेंट, यानी कि द्विबंधक, दो बॉन्ड बनाता है, ठीक है। इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है तो एक बॉन्ड बनाना चाहिए, लेकिन ये बनाता है तीन बॉन्ड, यानी कि त्रिबंध, ठीक है, त्रिबंधक या त्रिबंध दोनों बोलते हैं, ठीक है। इसके पास दो इलेक्ट्रॉन है तो इसको उसको डाईवैलेंट यानी कि दो बॉन्ड बनाना चाहिए, ठीक है। लेकिन ये बनाता है चतुर्थ बंध, चार बॉन्ड बनाता है इसमें, चतुर्थ बंधक, ठीक है, बंधक, ठीक है, यानी कि टेट्रावैलेंट, टेट्रावैलेंट, ठीक है। इसको हम लोग ट्राइवेलेंट, इसको डाईवैलेंट बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब आप, मैंने बताया था ना कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जितना रहेगा उतना ही बॉन्ड बनेगा, लेकिन प्रसंकरण में क्या होता है, जब बेरिलियम, बेरिलियम के पास कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है फिर भी ये द्विबंधक बनाता है। बोरॉन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, इसको एक बॉन्ड बनाना चाहिए, लेकिन ये त्रि तीन बॉन्ड बनाता है। कार्बन के पास दो इलेक्ट्रॉन है, इसको द्विबंध बनाना चाहिए, लेकिन ये चतुर्थ बंध बनाता है, ठीक है। तो ये कैसे बनाता है, ठीक है दोस्तों, तो इन सबों को बिहेवियर और कैसे बनाता है, इन सबों के बारे में पढ़ने के लिए हमको एक पॉलिंग साइंटिस्ट है, पॉलिंग और स्लेटर, ठीक है, उन्होंने एक वर्ड दिया जिसे हम लोग बोलते हैं प्रसंकरण। किसने दिया वर्ड? पॉलिंग और एसलेटर। ठीक है दोस्तों, दोनों साइंटिस्ट थे, उन्होंने एक वर्ड दिया जिसे हम लोग बोलते हैं Hybridization. ठीक है, अब देखिए Hybridization का जो सिंपल मीनिंग होता है, इसका अर्थ होता है कि ऑर्बिटलों का सम्मिश्रण, ऑर्बिटलों का सम्मिश्रण यानी कि मिक्सिंग, मिक्सिंग ऑफ ऑर्बिटल। ठीक है, मतलब ऑर्बिटलों का जो सम्मिश्रण, जैसे ऑर्बिटल जो भी मिस-, मिश्रित होके, मिक्स होके जब अलग बॉन्ड बनाते हैं तो वही ऑर्बिटलों का सम्मिश्रण होता कैसे है मैं आगे आपको बता रहा हूँ। ठीक है, थोड़ा ऊपर कर दो इसको, चलिए। ठीक है, तो इसका डिफिनीशन पहले देख लेते हैं, उसके बाद आपको एग्जांपल देंगे, बहुत अच्छे तरह से समझ में आएगा। ठीक है, तो देखिए इसका डिफिनीशन क्या बोलता है कि जब विभिन्न ऊर्जा वाले ऑर्बिटल, जब विभिन्न ऊर्जा वाले ऑर्बिटल परस्पर ऊर्जा का पुनर्वितरण, पुनर्वितरण करके समान ऊर्जा वाले ऑर्बिटलों का निर्माण करते हैं तब वह प्रक्रिया प्रसंकरण कहलाती है।
देखिए क्या कहता है कि जब विभिन्न ऊर्जा वाले ऑर्बिटल, जैसे कि वन एस है, टू एस है, टू पी है, ठीक है, एस पी डी ऑर्बिटल है ना, इन लोग जो एस की ऑर्बिटल है उसकी जो ऊर्जा होगी अलग होगी पी से, पी की जो ऊर्जा होगी वो डी के अपेक्षा कुछ अलग होगी, ठीक है। तो वही बोल रहा है कि विभिन्न ऊर्जा वाले, जब विभिन्न ऊर्जा वाले ऑर्बिटल परस्पर ऊर्जा का पुनर्वितरण करके, मतलब रीअरेंज करके समान ऊर्जा वाले ऑर्बिटलों का निर्माण करते हैं, ठीक है। समान ऊर्जा वाले ऑर्बिटल का निर्माण कैसे करेंगे वो मैं आगे आपको बताऊंगा, तब अच्छे से समझ में आएगी। तब वह प्रक्रिया प्रसंकरण कहलाती है। जब विभिन्न ऊर्जा वाले ऑर्बिटल जो होंगे वो अपने ऊर्जा का पुनर्वितरण करेंगे और समान ऊर्जा वाले ऑर्बिटल में बन जाएंगे, तब वह प्रक्रिया जो होती है, वो जो प्रोसेस होती है वो कहलाती है प्रसंकरण, ठीक है। अब हम लोग आपको बताएंगे हम कि प्रसंकरण कितने प्रकार के होते हैं। जी हाँ दोस्तों, जनरली आपको पढ़ना है इसमें ट्वेल्थ बेस पे एस पी, एस पी टू और एस पी थ्री, यानी कि मात्र तीन टाइप। लेकिन आपको मैं बताऊंगा पांच type, S P, S P two, S P three, S P three D और S P three D two प्रसंकरण, ठीक है दोस्तों। तो चलिए मैं आपको इसको प्रकार दिखा दूं। प्रकार में प्रसंकरण के प्रकार यानी Type Of Hybridization, ठीक है। तो पहला है एसपी प्रसंकरण, ठीक है, यानी कि Sp Hybridization, ठीक है। सेकंड है sp2 प्रसंकरण यानी कि sp2 Hybridization, ठीक है। तीसरा है sp3 प्रसंकरण यानी कि sp3 Hybridization, ठीक है। चौथा है sp3d प्रसंकरण यानी कि sp3d Hybridization, ठीक है। और पांचवा पढ़ना हमको sp3d2 प्रसंकरण यानी कि sp3d2 Hybridization, ठीक है दोस्तों। मैंने आपको बताया था कि प्रसंकरण के कुल कितने प्रकार, पांच प्रकार, एसपी, sp2 और sp3 आपको मेनली पढ़ना है, लेकिन आपको यह भी जानकारी रखना है कि sp3d क्या है और sp3d2 क्या है, ठीक है। ये पांच टाइप के आपको प्रसंकरण मैं बताऊंगा। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा प्रसंकरण के प्रकार और उसकी पूरी डिटेल्स स्टडी, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि सभी नए वीडियो आपको मिलता है और आप रेगुलर स्टडी करते रहें। Thank you. अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आपको कहाँ कंफ्यूजन हो रही है। दोस्तों मैं उसका सोल्यूशन जरूर बताऊंगा या फिर उसका एक अलग से वीडियो बना दूंगा। अगर आपको इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम है तो आप बेहिचक पूछ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, thank you.